इंपी के गुंडा जिले में एक कल्योगी पुत्र ने ही अपनी मां के कुलहाडी से कईवार कर हत्या कर फरार हो गया और प्राता को गुमते कुलहाडी के साथ आ पहुंचा तो पूलिश ने गरिप्तार कर लिया इटिया थोक कुत्वाली के नरोरा भर्राफूर गाउं में सुक्रवार को पूत्र ने अपनी मां के उपर कुलहाडी से वार कर हत्या कर मौके से फरार हो गया गाउं के लोगों को जब इसकी वहनक लगी तो जानकारी गाउं के प्रधान रिजंकर सोनी ने कुत्वाली हईटिया थोक को दी खटना स्थ पर पूलिश ने पहुंच कर लास को कबजे में लेकर पीम के लिए भेज आगी की कैरवाई में जुट गई है यहां के निवासी सुर के राम मिलन के चार बेटे थे जिसमें दो बेटे की पहले ही मौत हो चुकी है सुक्रवार की दीन में ही कमरे के अंदर खाट पर लेटी अपनी माँ को कुलाड़ी से सर और पेर पर वार रहत्या कर दिया बगवान दीन का कमरे का दर्वाजा बंद पड़ा है तब ही हत्यारा पुत्र चिलाएं लगा हमने मा की हत्या कर दी वहां मवजूद सभी लोग सहम गए बगवान दीन हाथ में कुलाड़ी को लाराते हुए वहां से भाग गया परिवार के लोगों ने देखा तो सभी अस्तंब हो गए सुक्रवार साम से हुई इस संसनी खेज हत्या से पुरा छेत्र सहम गया पुलिस सुचना दी गई पुलिस ने मौके पर पहुंच कर लास को कबजे में लेकर परिवार सहित आसपास की लोगों से जानकारी लेनी सुरू कर दी उसे समय भगवान दीन भी हाद में कुलारी लिये पहुंच गया मौके पर मुझूद पुलिस ने तुरंत उसके वहां से पकड़ कर कोतवाली ले आई पुलिस चत्रा दिकारी भरताल यादो ने बताया कि पूत्र ने मा की कुलारी से मार कर हत्या कर दिये हत्यार को गिरपतार कर लिया गया है नरावरा भर्रा में जो थाना इटिया थोक के अंतरगत पड़ता है मा बेटे में किसी बात को लेके विवाद और कहा सुनी हुई उसी बात से उतेजना में उसने अपनी मा की हत्या कर दिया जंगली नाम का व्यक्ति है और इस संबंध में थाना इटिया थोक में धारा 302 आ